बूल जाएए पुरानी 32 को, 32 से निकालने बिठाने का टेंशन खतम, अब विक्स दातों की 32 से इंप्लांट के द्वारा लगाते हैं डॉक्टर दिनेश गूजर, संपर्भी करें, गूजर डेंटर जिनिक पंधाना रोट खंडवा संपरदेश के खंडवा के रेलवे स्टेशन पर कल सूरत की और जाने वाली एक ट्रेन की चपेट में एक अग्यात युवक्ट आ गया था, उस युवक्ट की तलाश पुलिस की टीम ने शुरू कर दी थी, जीर पी थाने की टीम एक्टिव हुई थी, युवक्ट के शरीर को जबत कर, पंच नामा बनाकर उसे हॉस्पिटल में पी-म के लिए भिजवा दिया गया था, इस मामले में पुलिस ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की, जो आधार कार्ड पुलिस को युवक्ट का बरामद हुआ था, मशक्कत से उसके घर की जानकारी पुलिस ने ली और उस युवक्ट का नाम दर असल नरेश पाल सिंग, पिता जस्पाल सिंग, निवासी बरेली और उसका गाउं देवी पुरा बताया जा रहा है, जियारपी थाने की टीम जो इन्वेस्टिकेशन कर रही है, उस अधिकारी ने बताया कि दर असल युवक्ट संभवतक किसी ट्रेन से खंडवा उतरा था, और लूप लाइन से ट्रेन गुजर रही थी, ट्रेन चल रही थी, और डाइवर्टीड ट्रेन थी, उस युवक्ट में युवक्ट ने चड़ने का परियास किया, और इस दोरान वो चपेट में आ गया, आसपास खड़े लोगों ने बताया था कि य ऐसा लग रहा था मानों, मेंटल डिस्टर्ब हो, दिव्यांग हो, लेकिन ये बात जो है, वो फिलाल सिद नहीं हुई, फिलाल पुलिस की प्रात्मिक जानकारी में जो आया है, पुलिस की प्रात्मिक इन्वेस्टिकेशन में जो जानकारी निकल कर आई है, वो ये निकल कर और उसमें उसका पैर फस गया, उसके बाद वो ट्रेन की चपेट में बुरी तरीके से आ गया, फिलाल उसके माता-पिता यूपी से निकल गए हैं और खंडवा जल्द पहुंच सकते हैं, उनके माता-पिता की बाद भी सुनवाने का परयास करेंगे जब वो खंडवा आया थ युवक समवतर खंडवा में किसी ट्रेन से उत्रा और उस ट्रेन से वो कहीं जाना चाता था, लूप लाइन से वो ट्रेन होकर गुजर रही थी, चलती ट्रेन में उसने चड़ने का परयास किया, गड़े में पैर आने से वो ट्रेन की चपेट में आ गया, और उसका एक्सि किसी की समस्या से पाएं निजात बार बार बत्ती से निकालने और बैठाने की जंजट से पाई ये मुक्ति अब फिक्स बत्ती से इंप्लांट के द्वारा लगवाएं अपने ही शेहर खंडवा में जब डॉक्टर दिनेज गुजर हैं तो टेचन किस बात की अधिक जानकारी के लिए संबर्ख करें गुजर डेंटल क्लिनिक पंधाना रोड खंडवा